भगवत भक्ति का प्रचार करना भगवान श्री हरी के भक्ति का एक अंग है कारण इसमें भगवान श्री हरी के नाम रूप लीला भगवत विज्ञान तत्वों का किरतन होता है और इसे पीडिद बद्ध जिवों को श्रवन करने का अवसर प्राप्त होता है निश्कपट अनन्य शुद्ध भाव से अगर भगवान की भक्ति का प्रचार करे तो यह सर्वोत्तम जगत कल्यान का कारिय है श्री संत एकनाद महाराज अपने हरीपाट गरंत में कहते हैं कि सुखी त्याने भावे जगा निववावे अध्यानी लावावे सनमारगासी भगवत प्रचार कार्य से ही भावतिक जगत के विमुड अध्यानियों को सुख प्राप्त हो सकता है यदि कोई सुखी होना चाहे तो हरी भक्ति का अनुशीलन और प्रचार यह दोनों अतियावश्चक है भवतिक सुख भवतिक ज्यान संपत्ति संबंध आधी जीवों को कभी भी संतुष्ट नहीं कर सकती जीव का कल्यान केवल भगवान श्री कृष्ण के भक्ती में और वैश्नवो के संग में और भक्ती हिन कृष्ण बहिरमुक लोगों को हरी भक्ती के सन मार्ग पे ले जाने से ही होगा इस आधुनिक वैद्मियानिक विकास के नाम पर वेद और वैदिक परमपरा वैदिक कर्तव्यों का खंडन हो रहा है सनादन वैदिक धर्म के आधार पर ही परमार्थ या भागवत धर्म का अनुशिरन करने से ही हमारा जीवन सफल हो सकता है भगवान स्री कृष्ण कहते हैं भगवत गीता पंदराबाद ध्याय सात्वा श्लोग ममई वांश जीव लोके जीव भूतह सनातनह मनशष्ठानी इंद्रियानी प्रकुर्तिरस्थानी कर्शती प्रत्यक जीव केवल स्री कृष्ण का नित्य सनातन विभिन्न अम्ष है परन्तु बद्ध अवस्था में इस भवतिक जगत में जडिया मन और इंद्रियों को आकरशित करके अपने आपको भारी श्रिंकला से बंदा हुआ है तो ऐसी अवस्था में केवल वैश्णव गुरु का आश्रय लेकर अपने आपको इस भवतिक पिड़ा से मुक्ति पाकर श्री कृष्ण की प्रेम मैं सेवा का अखंड आनंद प्राप्त कर सकता है भग्ति के अंगों के नियम नुसार वैश्णव गुरु से हरी नाम बीज मंद्र भगवद गायतरी दिक्षा लेकर भग्ति की शिक्षा प्राप्त करके और हरी नाम किर्टन करते हुए अपना जीवन सार्त कर सकता है पस यही एक उपाय है एक महान ग्रंत है जिसका नाम है श्री कृष्ण चैतन्य चरीता अमृत जिसके लेकक है श्री कृष्ण दार्स के विराज गोष स्वामी महान संत तो वे अपने इस ग्रंत में लिखते है श्री गवरांग महाप्रभू अपने भक्त श्री रूप गोष्ण स्वामी को भक्ती का उपदेश करते हैं कहते हैं कि भक्ती ये विशाल सागर की तरह है और इस भक्ती की शिक्षा में केवल एक उस सागर के बिंदू मात्र के प्रमान से मैं आपको दे रहा हूँ महाप्रभू कहते हैं कि इस जगत में इस ब्रह्मान में 84 लाख योनिया है और हम सब जीव इस योनियों में ब्रह्मन करते रहते हैं जिस प्रकार बंदर एक पेड़ से लेके दुसरे पेड़ पर दुसरे पेड़ से लेके तिसरे पेड़ पर फिर चोथे फिर पाचवे जिस प्रकार छलंग लगाता रहता है उसी प्रकार हम जीव एक शरीर से दुसरे शरीर में फिर तीसरे शरीर में और इसी प्रकार हम 84 लाग योनियों के शरीरों में घूमते रहते हैं और ये बहुती पीडा कारी होता है बहुती से पीडा हमें मिलती है एक शरीर से दुसरे शरीर में जाना विष्ण पुरान में कहा गया है जल जनव लक्षानी स्थावर लक्षविम्षती क्रमयो रुद्र संक्या काह पक्षिनाम दश लक्षणम त्रिम्षल लक्षानी पशव शतुर लक्षानी मानुषः नौ लाक योनिया है जलजव जो जल में रहने वाले प्राणी और बीस लाक योनिया है स्थावर यानि पेड़ पौधे ग्यारा लाक योनिया है क्रमन करने वाले प्राणी जिस प्रकार सर्प मगरमच और दस लाक योनिया है पक्षो की त्रिम्शल लक्षानी पशव हा तीस लाक योनिया है चार पैर पे चलने वाले प्राणीयों की और चतुर लक्षानी मनुषः और चार लाक योनिया है मानुवों की मनुषः जाती तो जीव इन सभी योनियों में घूमता रहता है और ये बहुती इसमें बहुती जीव को पीड़ा होती है बहुती कष्ट होते है और वास्तविक में ये जीव एक अविनाशी तक्त्व है ये भगवान का अम्श है नजायते मृयते वाकदाचिन नायम भुत्वा भवितावा नभी भुयह अजोनित्यशाश्वतोयम पुरानो नहन्यते हन्यमाने शरीरे भगवद गीता दूसरा अध्याय श्लोक बीस जीव को कभी जन्म या मृत्यु कभी भी नहीं है न जीव कभी अस्तित्व में आता है न उसका कभी नाश होता है वो अजन्मा है नित्य है शाश्वत है और अगर शरीर की हत्या हो अगर शरीर को नश्ट किया जाए तो जीव कभी नश्ट नहीं होता नहन्यते हन्यमाने शरीरे और जीव कैसा है तो उपनिश्दों में कहा गया है केशाग्रशत के भागपुनह सताम शकरी तारासम सुक्ष्म जीवेर स्वरुप विचारी केशाग्रशत भागस्य शतम्शाशदा शत्मा कह जीव सुक्ष्म स्वरूप यम संख्याति तो ही चितकण है जीव एक चितकण है चितकण यानि चिन्मय वस्तु है मृत वस्तु नहीं है हमारा शरीर जड़ मृत है पर जीव ये चितकण है जिसमें चेतना है और अती सुक्ष्म है और इसका आकार कैसा है अगर हमारे बाल के टोक को अग्रभाग को इसके सौखंड किये जाए और उनी सौखंडित को और उनके सौखंड किये जाए वह है आकार इस जीव का अती सुख्ष्म बाला ग्रशत भागस्य शतदा कल्पितस्यच भागो जीवस्वित्निय इतिच्चाह पराश्ष्रुतिह तो श्वेताश्वतर उपनिशुद में कहा गया है कि इस बाल के नौक को अगर इसके सौखंड किये जाए और उनी सौखंड को फिर से उनके सौखंड किये जाए वह जीवका कार है अति सुक्ष्म सुक्ष्मा नाम अपि अहम जीव भगवान कृष्ण कहते हैं कि सभी सुक्ष्म वस्तूओं में मैं एक जीव हूँ तो इस प्रकार हम जीव अनेक यौनियों में भटकते रहते हैं तारामद्ध स्थावर जंगम दूई भेद जंगमेत्रिय जलस्था सलाचरवी भेद और अनेक यौनियों में भटकते रहते हैं जैसे स्थावर जंगम स्थावर याने जिस प्रकार पेड और पौध है ये स्थावर है जंग मयाने घूमने वाले जैसे पशु, पक्षी, आदी तो चैतन चरितामरत में शुल कृष्ण दास का विराज गोसमामी बताते हैं कि तारामध्य मनुष्य जाती अति अल पतर तारामध्य मलेच्छ पुलिंद बउध साबर और मनुष्यों में अनिक प्रकार की जाती है अनिक प्रकार के विभाजन है जिस प्रकार मलेच्छ पुल जिंद, बवद्ध, साबर और उन सभी मनुष्यों में वेदनिष्टामध्धे इन सभी विभाजनों में जो वेदिक धर्म का पालन करते हैं वे अतीश्रेष्ट है वेदनिष्टामध्धे अर्देक वेदमुखे माने वेदनिषिद्ध पापकरे धर्मनाही जाने तो मनुष्यों में जो वेदों का वैदिक धर्म का अनुशीलन करते हैं वे सर्वशेष्ट है उनको महान कहा गया है पर उनमें से भी कुछ लोग ऐसे हैं जो वेदों के नाम पे पाप कर्म करते हैं और जो वेदों का जो सार है वो नहीं जानते वेदों का सार है भगवान स्री कृष्ण की वक्ती उनका प्रेम प्राप्त करना पद्धुभाग्य वैश्ट वैदिक धर्म में जिन्होंने जन्म लिया है वही वेदों के नाम पे पाप कर्म करते हैं दर्माचारी मध्धे बहुता कर्मनिष्ठ कोटी कर्मनिष्ठ मध्धे एकद्न्यानी श्रेष्ठ और ऐसे वेदों का ज्ञान प्राप्त करने वाले उनमें से बहुत सारे कर्मी होते हैं कर्मी याने जो केवल अपने संसारिक सुख को वरदित करने के लिए प्रैत्न करते हैं और उन में से बहुत कुछ न्यान योगी होते हैं जो अद्वाइत ब्रह्मतत्वत न्यान भगवान का निर्वन निराकार स्वरूप की उपासना करने वाले मोक्षकी काम ना करने वाले उन में से बहुत ही कम होते हैं तो हर जीव इस 84 लाख योनियों में ब्रह्मन करते करते हमेशा भय और क्रोध का जीवन जीता है उसके जीवन में हमेशा भय और क्रोध होता है एक कहावत है कि कि एक लड़की हमेशा सोते समय अपने पिताजी, अपने माता और अपने बुज़र्गों को good bye, good night कहती थी तो एक बार उसने अपने पिताजी को कहा good night पर सभी को good night कहा फिर अपने दादी को उसने good bye कहा तो सब आश्टे रहे चकित हो गए और दुसरे दिन देगा हो दादी मर गई और फिर से हमेशा की तरह वो लड़की सब को गुड़नाइट कहती थी फिर दादा जी को गुड़वाई कहा और देखा दुसरे दिन दादा जी मर गई तो उसके पिता जी को भई होने लगा अभी मेरी अभी मेरी बारी है, अभी यह मुझे गुड़बाई बोलेगी और फिर मैं मर जाओंगा, तो बिचारा अपने बेटी से बिश रहा, और बेटी के सामने नहीं आने लगा, तो फिर भी वो लड़की आई और पिता जी को कही, अपने मादा को कही गुड़ नाइट, और फिर ब दूसरे दिन देखा तो उसको कुछ नहीं हुआ, वो जीवी थी था, और बहुत खुश हो गया, पुरी रात वो भाई के कारण सो नहीं पाया, उसको भाई ता कि मैं मर जाओंगा, पर कुछ नहीं हुआ, तो बेटी को, फिर वो अपनी बेटी के पास आयो, कहने लगा कि, तुने तो मुझे गुडबाई कहा था, जिस प्रकार पहले तुने गुडबाई कहे के अपने दादी और दादी को यमलग पहुशा दिया, पर मुझे आज कुछ नहीं हुआ है, तो कहने लगी पिता जी पर पड़ोस के जो जो चाचा जी है, वो मर गए, तो फिर उसकी पि क्रोध आने लगा, पिता जी की वास्ता भी पिता जी तेरा कौन है, तो क्रोध आने लगा, तो उसी प्रकार हर जीव, क्रोध और भय ये दोनों से पीडित होता है, तो यहाँ पे महाप्रपु श्रील रूप गुर स्वामी को शिक्षा देते हैं कि कोटी ज्यानी मद्दे ह ज्यान योग का अनुशीलन करते हैं, वो भगवान के भक्ति के सहारे ज्यान मिश्र भक्ति जिसको कहते हैं, उसके सहारे वह जीव, मुक्ष की प्राप्ति करता है, यानि इस संसारिक दुख से हमेशा के लिए मुक्त हो जाता है, पर ऐसे मुख्त जीवों में भगवान स्री कृष्ण के शुद्ध भक्त बहुती कम है, अति अल्प है भगवत गीता के पाच्वे अध्याय में 29 वाशलोग भोक्ताराम यद्ने तपसाम सर्वलोकमहेश्वरम सुहिदम सर्वभूतानाम न्यात्वामामशांतिं रच्छति यानि स्री कृष्ण कहते हैं भोक्ताराम यद्ने तपसाम सर्वलोकमहेश्वरम मैं सभी लोकों का महेश्वर हूँ और सभी जो यद्ने किये जाते हैं उस यद्ने का मैं भोक्ता हूँ जिस प्रकार लोग तपस्या करते हैं उस तपस्या का मैं भी भोगता हूँ और मैं सभी जीवों का सुहिद हूँ यानि सुहिद मतलब सुहिद का अर्थ है मैं उनका अतिप्रियमित्र हूँ और ये सब जानता है उसको परमशांती मिलती है जिस व्यक्ति को पता है कि भगवान स्री कृष्ण ही सभी यद्नियों के तपस्याओं के और सभी लोगों के महेश्वर स्वामी है और सब जिवों के मित्र है यह जानने वाला हमेशा शांती में जीवन जीता है तो कृष्ण भक्तनिश काम टैव शांत भुक्ती मुक्ती सिद्धी कामी सतली अशांत तो भगवान कृष्ण की जो भक्ती करता है वैश्नव गुरु के आश्रित होके निश्काम भाव से वो हमेशा शांत उसके मन में हमेशा शांती सुख आनंद होता है पर जो संसारिक सुख स्वर्गिय सुख विशय सुख और मुक्ती की कामना करने वाले हमेशा अशांत रहते हैं उनको सुख प्राप्त नहीं होता उनको केबल संसारिक लोगों को संसारिक लोगों को बहुती तच्च सुख की प्राप्ती होती है और जिनको मुक्ती मौक्ष प्राप्ती होती है उनको अल्प सुक्य की प्राप्ति होती है पर जो भगवान की भगत है उनको वर्धित सुक्य यानि जो सुक्य हमेशा बढ़ता रहता है जो वास्तविक सुक्य है उस सुक्य की प्राप्ति होती है और भगवान कृष्ण कहते है कि भगवान की भगति उनका भक्ति का अनुशीलन केवल उनका प्रेम प्राप्त करने के लिए चाहिए और वो भक्ति कैसी होनी चाहिए जिसमें कोई संसारिक अभिलाशा ना हो केवल भगवान कृष्ण की प्रेम प्राप्ति का ही इच्छा रिदय में हो उस भाव से ही भगवान की भक्ति करना न्यान कर्माद नावृत्त न्यान योग कर्म योग से अनावृत्त उसमें न्यान और कर्म योग की भावना ना हो अनुकुल लेन कृष्णा अनुशीलनम प्रतिकुल भाव चोड़के अनुकुल यानि भगवान कृष्ण को जो प्रेमा की प्राप्ति होती है यही जीवन का मुख्य लक्ष है